नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूं आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास सेगमेंट News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें हम बात करेंगे आज की मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स की। चलिए शुरुआत करते हैं। पूरे देश सहित मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का सदस्यता अभियान जारी है। इसके लिए पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस का फॉर्मूला भी बनाया गया है। आपको बता दें कि अब बीजेपी पदाधिकारी बनने के लिए 100 सदस्य बनाना जो है वो जरूरी होगा। बीजेपी सदस्यता अभियान के परफॉर्मेंस के आधार पर सरकार और संगठन में काम मिलेगा। जी हाँ, बीजेपी मंडल पदाधिकारी, मंडल अध्यक्ष, बूथ अध्यक्ष जैसे पद मिलेंगे। वहीं नई कार्यकारिणी में जगह भी मिलेगी। निगम मंडल आयोग प्राधिकरण में जगह मिलेगी। बताया जाता है कि भोपाल के साथ दिल्ली से डेटा की निगरानी हो रही है। बूथ अध्यक्ष से लेकर हर पदाधिकारियों को टारगेट भी दे दिया गया है। विधायक, सांसद, मंत्रियों को भी ये टारगेट मिला है। बता दें कि 3 सितंबर से प्रदेश में यह सदस्यता अभियान चल रहा है। 1.5 करोड़ सदस्य बनाने का लक्ष्य जो है वो भारतीय जनता पार्टी ने तय किया है। बढ़ते आगे और आपको बता दें मौसम का हाल, तो बंगाल की खाड़ी में बने डीप डिप्रेशन के कारण मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज फिर भारी बारिश होने की संभावनाएं जताई गई हैं। इस सिस्टम का असर प्रदेश के पूर्वी हिस्से में ज्यादा देखने को मिलेगा। वहीं आज की बात की जाए तो आज सोमवार को भोपाल, जबलपुर समेत 2 दर्जन से ज्यादा जिलों में तेज बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक इंदौर, उज्जैन संभाग के कुछ जिलों में भी गरज चमक और हल्की बारिश की स्थिति रह सकती है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि वेस्ट बंगाल में सक्रिय डीप डिप्रेशन झारखंड और छत्तीसगढ़ की ओर आगे बढ़ रहा है। इसी के साथ मानसून ट्रफ और चक्रवाती परिसंचरण के प्रभाव से अगले कुछ दिनों में राज्य में मानसून की सक्रियता जो है वो और भी देखी जा सकती है। बढ़ते आगे और आपको बता दें कि मध्य प्रदेश बिजली कंपनी की 2 दिन त्योहार को देखते हुए एक अच्छी पहल सामने आई है। दरअसल आज और कल यानी सोमवार और मंगलवार को बिजली गुल नहीं होगी। त्योहार सीजन को देखते हुए बिजली वितरण कंपनी ने यह बड़ा निर्णय लिया है। बता दें कि सोमवार यानी आज ईद, ईद मिलादुन नबी और कल मंगलवार को अनंत चतुर्दशी त्योहार है। इस कारण कंपनी द्वारा शटडाउन नहीं किया जाएगा। जानकारी के अनुसार शहर के सभी फीडर से 48 घंटे घोषित कटौती नहीं होगी। दोनों त्योहार को देखते हुए एक स्पेशल टीम भी बनाई गई है। वहीं सिटी सर्कल ने नए और पुराने शहर के अलग-अलग जोन में जूनियर इंजीनियर, लाइनमैन, हेल्पर की टीम भी तैनात रहेगी। वहीं 48 घंटों तक बिजली सप्लाई पर यह टीम खास और पैनी नजर रखने वाली है। बढ़ते आगे और आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में त्योहारों पर सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए पुलिस हाई अलर्ट मोड पर है। इस बार किसी भी तरह के संभावित उपद्रव को रोकने के लिए ईद नबी जुलूस और गणेश विसर्जन झांकियों की ड्रोन से नजरें रखी जाएगी और त्योहारी सीजन में सभी जिलों में पुलिस को अलर्ट भी कर दिया गया है। बता दें आपको कि भोपाल पुलिस कमिश्नर हरि नारायणाचारी मिश्र ने कहा है कि दोनों जुलूस की निगरानी ड्रोन से होगी। इसके लिए रिजर्व पुलिस और एसडीआरएफ की टीम भी तैनात होगी। इसके लिए आपको बता दें कि त्योहार पर माहौल को खराब करने के विशेष समुदाय द्वारा झांकी, रैली और अन्य धार्मिक यात्राओं पर पथराव के कई मामले पिछले कुछ समय में सामने आ चुके हैं, जिसके बाद यह निर्णय लिया गया है। आगे बढ़ते हैं और आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस 17 सितंबर के दिन से प्रदेश में, मध्य प्रदेश में स्वच्छता पखवाड़ा जो है वो मनाया जाने वाला है। वहीं इस अवसर पर स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत स्वच्छता ही सेवा अभियान की भावना के साथ मनाए जाने वाले स्वच्छता पखवाड़े में कई गतिविधियों का आयोजन भी किया जाएगा। वहीं प्रधानमंत्री मोदी के जन्म दिवस को लेकर महात्मा गांधी जयंती 2 अक्टूबर तक चलने वाले स्वच्छता पखवाड़े में प्रदेश के सभी नगरीय निकायों की ओर से जन भागीदारी के साथ अनेक कार्यक्रम जो है वो भी आयोजित किए जाने वाले हैं। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने अपने संदेश में कहा है कि प्रधानमंत्री श्री मोदी के आह्वान पर स्वच्छता अभियान को आम जनता ने एक जन आंदोलन का स्वरूप दे दिया है। तो यह थी आज की मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।